वेलकम भाई लोग कैसे हो तो अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी ओनलाइन पैसे कमाने के तरीके जहाँ पर मैंने आठ तरीकों को डिसकस किया था तो वो वीडियो की लिंक आई बटन में वहाँ से आप देख लेना वहाँ पर एक तरीका था ब्लॉगिंग का तो ब्लॉगिंग से भी आप पैसे कमा सकते हो तो आज ब्लॉगिंग के बारे में बात करेंगे कि अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट करने का प्लैन कर रहे हो कि आपकी website बनाते हो वहाँ पर आप article लिखते हो और वो article लोग पढ़ते हैं और जब आप लोग पढ़ते हैं तो आपके blog में यानि कि आपकी website में traffic आता है फिर चाहो तो आप पनी blog में Google Edison से add लगा दो या कि फिर आप affiliate marketing करके आपके वहाँ से पैसे कमा सकते हो तो blogging से भी बहुत अच्छा खासा आर्ण किया जा सकता है बहुत बड़े-बे blogger हैं जो कि लाखों में करोडों में कमाते हैं तो हाँ blogging से पैसे कमा जा सकता है तो blogging के उपर भी और आपको वीडियोस चाहिए तो आप बता देना कमा इंड बॉक्स में परसनली इस वीडियो में हम केबल blogging के लिए tools के बारें बात करेंगे कि अगर आप blogging स्टार्ट करना चाहते हो तो आपके पास क्या क्या ऐसी चीज़ें है जो कि मतलब compulsory है वो होनी ही चाहिए उसके बिना blogging नहीं कर सकते तो guys blogging के लिए जो सबसे पहली चीज़ है जो कि आपके पास होनी ही चाहिए वो है domain और hosting क्योंकि देखो आप अगर कोई website बनाओगे for example अगर मैं a2i motorite की website बनाता हूँ तो www.a2imotorite.com या .in या जो भी है वो मुझे लेना ही पड़ेगा जो कि address होता है जैसे अगर आप offline को business start करते हो तो उसका नाम होता है ना जैसे अगर आपने कोई restaurant खोला तो आपका कोई नाम होगा restaurant का कि ये restaurant वैसे अगर आप online website खोलते हो उसका भी कोई नाम होना चाहिए branding होनी चाहिए उसकी उसको बोलते है domain तो ये तो आपको लेना ही पड़ेगा domain की costing की बात करो तो around आपको 500-600 रुपए ये 700 रुपए में आपको एक साल के लिए domain मिल जाता है और go daddy वगएरा से तो मत खरीदो मेरा जो first recommendation है domain के लिए link description में है hostinger से आप खरी सकते है hostinger में domain बहुत कम पैसे में आपको मिलता है personally मैंने जो feel किया है कि go daddy से तो कम ही price रहती है second hosting की बात करो तो जैसे अगर आप restaurant खोलोगे तो एक आपको area चाहिए एक space चाहिए वैसे जब आप online business खोलोगे website खोलोगे blog खोलोगे तो वहाँ पे आपको एक online space चाहिए जहाँ पे आपकी website जो भी आप article लिख रहे है वो store होगा जो भी आप images अप्लोड कर रहे है वो store होगा और फिर लोग जब access करेंगे या पढ़ेंगे तो server के थुरूप वो जो data store है वो देख पाएंगे तो वो जो storage का space है वो hosting बोलते है जो area है space करने का online उसको बोलते है web hosting तो बिना web hosting के आपका काम नहीं होगा online का कोई बिचाय आप e-commerce बनाओ blogging करो website बनाओ कुछ भी कराओ तो हाँ hosting बहुत जवरी है guys hosting सस्ती भी आती है महगी भी आती है अब यहाँ पर ध्यान आपको यह रखना है कि भाई जो सस्ती भी हो और अच्छी भी हो तो guys personally मैं hostinger की ही hosting यूज़ करता हूँ और इंडिया के लिए मेरे हिसाब से अगर आप start कर रहे हो इसमें बहुत सारी website को host कर पाऊंगा multiple domain को register कर पाऊंगा और एक SSL certificate हो मिला है तो 23 सुरुपय में एक साल के लिए इससे अच्छी deal आपको नहीं मिलेगी इसकी speed भी बहुत अच्छी है आप यह मेरी website की speed यहां पर देख सकते हो तो हां hostinger में आपको speed भी अच्छी मिलेगी beginners के लिए तो भाई कमाल का है अगर आप hostinger का shared hosting वाला plan लेते हो premium वाला ठीक है तो इसकी link देदूंगा description में तो यहां से आप ले सकते हो यह तो हो गया hosting of domain इसके बेन तो आपका काम नहीं होगा second जो tool है वो आपके पास होना चाहिए वो है keyword planner keyword tool आप बोल सकते हो इसको तो देखो यहां पे तो आपको बहुत सारे keyword tool मिलते हैं free भी है paid भी है paid में बहुत महगे भी आते हैं सस्ते भी आते हैं जैसे आप beginners होगे आप start करोगे तो free की तरब जाओ free में आपको tool बताओ तो google का keyword planner यूज़ कर सकते हो free है easy to use है आपका सारा काम हो जायागा अगर आप जब तक आप पैसे कमाना start नहीं करते तब तक तो at least आप इसको use कर ही सकते हो उसके बाद भी आपका काम होगा अगर आप चाहो तो paid की तरब जा सकते हो बांकि इससे भी आपका काम चलता रहेगा इसकी जहुरत क्यों पढ़ती गए क्योंकि जब आप blog लिख होगे तो आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से topic उपर blog लिख होगे कौन से topic के searches अच्छे है क्योंकि जिनके searches होगे तो वही blog तो चलेंगे ना वही article तो चलेंगे अब for example आपने ऐसा कोई article लिख दिये जिनको लोग search ही नहीं करते ये लोग पढ़ते ही नहीं तो वो पढ़ा रह जाएगा तो इसमें आपको keyword tool help करता है आपको बताएगा वहाँ पर जो भी आप जिसके बारे में लिखना चाह रहे हो तो वह आप डालोगे तो से related बहुत सारे keywords आजाएगे कि इनको आप target करो इनको focus करो बाकि वह SEO का part होता है कैसे optimize करते हैं अपने article को पूरा कि जिससे वो rank करे वह अलग topic हो गया अभी अगर tool की बात करें तो हाँ आपके पास keyword planner का भी एक tool होना ही चाहिए next guys tool बताओं जो third tool है इसके बिना आपकी blogging नहीं हो सकती मेरे मतलब personally मैं नहीं कर सकता अगर मुझे article लिखना हो तो guys वो है grammarly grammarly इतना अच्छा tool है guys इसके free है पहली बात तो यह है इसका premium plan भी आप ले सकते हो but beginners आप free में इसको try कर सकते हो link description में है वहाँ से आप download कर ले न तो इसमें होता यह है कि जैसे आपने कोई article लिखा आपने English में कोई article लिखा आपको नहीं समझ आ रहा है कि भाई कहां पे हमने गलत कर दिया तो यह grammarly पूरा detect कर लेता है टाइप के extension है और इसका android के लिए app भी आता है तो extension ऐसा है कि आप इसको अपने laptop में जब install कर लोगे या computer में install कर लोगे तो आपके chrome में यह extension कित्रू add हो जाएगा और जब भी आप कभी चाहे email करो किसी को या आप direct article लिखो blogger में या wordpress में फिर आप translation वाले जो page है वहाँ पे आप translate करो तो यह पूरा क्या करेगा कि जब आप article लोगे तो जहाँ जहाँ गलतियां होगी ना इसको यह सुधार देगा आपको बता देगा भाई आपने यहां पे गलती करी है इसको सुधार हो ठीक है यह आप देख सकते हो अब इसक्रें में आपको समा जा रहा होगा तो basic तरीके वह ठीक है लेकिन जैसे आप थोड़ा सा और अच्छे से लिखना चाह रहे हो तो फिर आपको इसका premium plan नेना पड़ेगा क्योंकि देख सकते हो यहां पे फ्री में यहां पे दिख रहा होगा कि भाई premium यह गलती है जिनको premium plan लेने के बाद सुधार सकते हो तो हाँ इसका premium plan भी आप ले सकते हो अगर आप थोड़ा सा और अच्छे तरीके से blog लिखना चाहते हो त premium plan ज्यादा महिए नहीं है मतलब एक महिने का पांट से लगवा आट से दस डॉलर का है अब साल भर का package लेते हो तो आपको बहुत कम में पड़ेगा तो हाँ यह टूल होना ही चाहिए अगर आप ब्लॉगिंग नहीं करते ना आप कहीं student हो online कुछ लिखते हो प्रोजेक्ट मेल भी बेज रहे होगे ना तो आप बहुत सारी गलती कर देते हो यहां भूल जाते हैं कहां पर कॉमा लगाएं यह spelling mistake कर देते हैं तो वह सब इस extension के through right हो जाता है सही हो जाता है पेड़ वाले में जाओग तो और अच्छे तरीके से काम करेगा मैं नहीं को तो क्योंकि मैं चीज recommend करूंगा जो कि आपके पास होना है चाहिए वो है photo editing के लिए कुछ भी जैसे अगर आप blog लिखते हो तो वहां पे आप किसी की pics उठाके या किसी की image उठाके नहीं डाल सकते हो आपको खुद की image बनानी पड़ेगी जो कि non copyrighted हो उसका right आपके पास हो तो वह आपको बनानी पड़ेगी तो उसके लिए अच्छा platform चाहिए तो यहां पर मैं आपको recommend करूंगा आप canva.com से बना सकते हो लिंक दे दूँगा description में वहां से आप देख लिना canva में basically मैं सारी अपनी जो images होती है चाहिए YouTube का thumbnail हो चाहिए मेरी blogging के लिए जो भी images होती है वो पूरा canva में बनाता हूँ लगता है कि वो होना चाहिए वो है plagiarism check करने का अब यह क्या होता है तो plagiarism यह होता है कि जैसे आपने कोई article लिखा अब आपको check करना पड़ेगा कि आपका article unique है कि नहीं है क्योंकि बहुत लोग ऐसा सोचते है कि हम क्या करेंगे भाई दूसरे का article उठाएंगे अपने blog मे लगतार करके रख लो तो जब भी आपका भी article लिखो यह आप कहीं से idea भी ले रहे हो जैसे आप मुझे पता है कि आपको सभी article खुछ से नहीं लिख सकते जैसे आपने कहीं से idea लिया तो idea जब आपने लिया तो ऐसा तो आप उसको copy कर दिया तो जो आप article लिखके complete करोगे तो इस website पे डालोगे, plugarism चेक करोगे, तो जैसे आप चेक करोगे, तो अगर plugarized है, मतलब article copied है, तो यह बता देगा कि हाँ आपका article copy है, या इतने % copy है, अगर 10% तक है तो ठीक है चलेगा, अगर आपने 2000 वर्ड का article लिखा, वहाँ पे 10% अगर copy हो भी रहा है, तो इतना चल यह tool है, basic जो की होने ही चाहिए, बाकि उसके लाबा अगर physical tool की बात करें, तो आपको पास एक device होना चाहिए, laptop, या mobile से भी आप कर सकते हो, या computer, जो इसमें आप लिखोगे, या article publish करोगे, SEO करोगे, यह बहुत basic है, इसके लाबा अगर आपको कुछ भी पूछना है ना, blogging से related की, यह और क्या होता है, कैसे काम करता है, अब comment box में पूछो, उसके बारे मैं आपको answer कर दूँगा, और हाँ, बताव वीडियो कैसे लेगे, वीडियो अच्छी लेगे, तो वीडियो को like करो, और आपको इस टाइप से कुछ वीडियो चाहिए हो ना, blogging से related की, भाई, यह चीज है, तो बता देना comment box में, और वीडियो अगर अच्छी लेगे तो वीडियो को like करना हो, गाइस चैनल को भी subscribe कर लो यार है न, क्योंकि आपको बहुत जारी वीडियो मिलती रहेंगी, gadget के reviews मिलते हैं, basic वाले, और online earning, blogging, youtube related भी वीडियो मिलेंगे, तो बस like करो, subscribe क बस मिलते हैं, नेक्स वीडियो पे, see you soon